चलिए तो ये आपको सबसे पहले फिर से एक बार सभी class 8 के बच्चे को मैं चाहूँगा कि आप लोगों का ये मेंसुरेशन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कहा कि सर वर्कशीट मेरा एट फोर तक कंप्लीट हो गया। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मेरा वर्कशीट, किसी बच्चे को वर्कशीट वन में डाउट है बेटा, because this is the very first class of mine and I am giving you this mensuration class. तो मुझे चाहिए, बहुत इरेगुलर फॉर्म में इन्होंने वर्कशीट भेजा है, कोई हॉरिजॉन्टल और कोई वर्टिकल की तरह भेजा है। कोई बात नहीं, आपने भेजा, ये बहुत बड़ा काम किया। तो मुझे बताइए कि क्या आपको ये फॉर्मूला याद है, जो जो फॉर्मूला यहाँ दिया हुआ है बेटा? बोलिए,
सर पहला याद है।
ये फर्स्ट पेज का सारा फॉर्मूला याद है?
सर सारा नहीं सर जो एक दिया रिमेम्बर में वो वाला।
चलिए, तो आप लोग को मैं बताऊं कि कुछ फॉर्मूला आपका लिखा हुआ भी गलत है। ये फॉर्मूला गलत लिखा हुआ है। एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है।
Two pi r H.
रोम्बस का फॉर्मूला होता है, दो फॉर्मूला होता है बेटा, एक होता है half into diagonal one into diagonal two, और दूसरा फॉर्मूला होता है अगर इसका इक्वल साइड ये सब है ए, और अगर इसके बीच कोई साइड कोई हाइट दिया हुआ हो एच, तो हम इसको बेस इंटू हाइट भी कह सकते हैं, बेस इंटू हाइट, जहां पे ये जो बेस है वो equal side of the rhombus है। पैरेललोग्राम में दो बेस होता है, ये अगर बी वन है, ये अगर एच वन है, तो यहां से एक और हाइट गुजरता है बेटा, और इसको हम बी टू अगर कहेंगे इस साइड को, तो इसको हम एच टू कहेंगे। तो हम इसको कह सकते हैं बी वन एच वन, अगर बेस वन है तो हाइट भी वन कंसिडर करेंगे, is equal to B two H two. मतलब ये हो गया एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। यहां तक देख रहे हैं बच्चों आप लोग, फॉर्मूला इसको लिखिएगा। ये है ट्रायंगल का एरिया, इसको आपने लिखा है half into base into height, जबकि मैं बच्चों को याद करवाता हूं half into base into corresponding height. बेटा इसको लिखिएगा करस्पॉन्डिंग हाइट, करस्पॉन्डिंग हाइट। तो आप लोग को ये फॉर्मूला अच्छे से याद होना चाहिए। अगर ये फॉर्मूला याद नहीं होता है तो आप मान के चलिए कि आपको आगे पढ़ना ही नहीं चाहिए मेंसुरेशन। यह है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। देखिए बेटा, रेक्टेंगल का सारा एंगल 90 डिग्री होता है, और यहाँ पे जो सब बड़ा वाला साइड होता है यूजुअली हम उसको लेंथ कहते हैं, और जो छोटा वाला साइड है उसको हम ब्रेड्थ कहते हैं। तो अगर कोई रेक्टेंगल का लेंथ और ब्रेड्थ दिया है तो एरिया क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ।
स्क्वायर का एरिया क्या होगा बेटा? साइड का स्क्वायर, क्योंकि इसमें लेंथ और ब्रेथ दोनों सेम होता है, तो हम इसको क्या बोलेंगे? साइड का स्क्वायर या साइड इंटू साइड या ए का स्क्वायर भी बोल सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि एरिया का जो यूनिट होता है वो होता है स्क्वायर यूनिट। क्या होता है वो? स्क्वायर यूनिट। ठीक है, तो आप लोग को मैं चाहूंगा कि जल्दी से अपनी कॉपी पे उतारिए, क्योंकि आपका जो फॉर्मूला जो भी आपने लिखा था उस फॉर्मूले को तो मैंने इग्नोर कर दिया, ठीक है ना। और आप जल्द से जल्द इस फॉर्मूले को उतारिए, आपकी कॉपी ऑन होनी चाहिए, मैं देख रहा हूं। चलिए फटाफट कीजिए इसको, फिर आगे बढ़ेंगे। सो यस प्रकृति, आप सब लोग, वैष्णवी, जहां कोई फोटो, जहां कोई क्वेश्चन गड़बड़ हो बेटा, तुरंत आप जो हैं, क्या हुआ, कैमरा सबका ऑफ कैसे हो गया? सांभवी ऑन कीजिए कैमरा बेटा,
इसका तो ऑन ही नहीं है।
Yes sir.
ऑन कीजिए, नहीं तो रिमूव कर दूंगा मैं। बिल्कुल गलत बात है। और फॉर्मूला अभी याद भी होना चाहिए, फॉर्मूला भी मैं पूछूंगा, तो don't, don't miss to learn the formula. जहां बेटा कोई दिक्कत हो वैष्णवी, उसका फोटो खींच के मेरे को भेज देना, मैं एकदम अवेलेबल हूं। और बीच में भी किसी भी समय आपको कोई दिक्कत हो बेटा, आप मुझे फोन करके पूछ सकती हो क्वेश्चन, और फोटो खींच सकती हो, दे सकती हो, और टॉपिक जो भी मन करे कभी भी आप बताओ, मैं जब मीटिंग में आता हूँ आपको बुला के आपको समझा सकता हूँ। तो बेटा मैं आजकल दिन भर ऑनलाइन में ही हूँ, तो आप बिल्कुल टेंशन नहीं लो। इन लोगों को तो कल एक क्वाड्रिलेटरल का मैं दे रहा हूँ क्लास, और वो ये पूरा पढ़ के रखेंगे। दो चैप्टर पैरेलल शुरू करने वाला हूँ, एक क्वाड्रिलेटरल और एक mensuration। और इंग्लिश का जो ग्रामर का क्लास होगा वो कॉमन होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए।
उन लोग को पिन करके देखना होगा।
ये हो गया, फॉर्मूला लिख लिया आपने, तो आगे बढ़े हम। अच्छा, एक फॉर्मूला यहाँ बच गया है जो है ट्रेपीजियम का, तो मैं उसे लिख देता हूं। ट्रेपीजियम का फॉर्मूला, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। देखिए बेटा, यहाँ ट्रेपीजियम जो होता है उसका फॉर्मूला होता है half into height into sum of parallel side. तो पहले इसका फिगर देख लो। ये एक ट्रेपीजियम है, जिस ट्रेपीजियम का ये दो साइड पैरेलल है, इन दो साइड में इसे हम ए कह रहे हैं, और एक दूसरे साइड को हम बी कह रहे हैं। और ये दोनों साइड को हम पैरेलल साइड कहेंगे और इन दोनों के बीच के डिस्टेंस को हम हाइट कहेंगे। तो ये ट्रेपीजियम का एरिया ऑफ़ ट्रेपीजियम क्या हो जाएगा? हाफ़ इंटू हाइट मतलब हो गया डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल साइड और उसके बाद ये है सम ऑफ़ पैरेलल साइड। इसको अगर मैं वर्ड में लिखूं तो इसे हम कह सकते हैं sum of parallel side. Clear है?
Yes sir.
हो गया, आगे बढ़े हम लोग बच्चों।
यस सर.
प्रकृति बेटा देखो एक चीज के लिए कभी नहीं घबराना बेटा, कोई क्वेश्चन कोई कितना भी कहे ना कि हमने वर्कशीट वन बना लिया, हमने वर्कशीट टू बना लिया, हमने वर्कशीट थ्री बना लिया, बेटा हम जब तक नहीं बनाते हैं तब तक कभी भी वो नहीं बनता है। तो दूसरे के बनाने पे हमें नहीं जाना है। और मुझे पूरी तरह पता है बेटा कि सांभवी तो कहती है कि वर्कशीट फोर पे आई है, पर मुझे मालूम है सांभवी से एक क्वेश्चन पूछूँ मैं। सांभवी बेटा रेडी हो वर्कशीट वन के लिए? बोलो। देखो इसकी मुस्कुराहट कितनी कॉन्फिडेंट के साथ, ये कॉन्फिडेंस के साथ हंस रही है। अरे कैमरा ही गायब कर दी, कॉपी देखने गई या कॉपी लाने गई? हाँ शांभवी बोलो, मैं एक क्वेश्चन पूछ लूं क्या इस एक्सरसाइज से?
सर सेवन एट और टेन इलेवन छोड़ के। सर सेवन से छोड़ के।
मतलब नहीं समझा मैं, ये क्या सेवन और एट?
सेवन एट और ट्वेल्व क्वेश्चन छोड़ के।
अच्छा ये सेवन एट ट्वेल्व किसके लिए रखी थी तुम? मतलब वक्त?
नहीं सर नहीं आया था तो पूछ लेंगे।
अच्छा कोई बात नहीं। और आप लोग में से प्रकृति आप बताओ बेटा, इसमें से कोई क्वेश्चन?
सर वर्कशीट वन में से।
हाँ वन में अगर कोई डाउट है पूछिए।
वन ही में तो ये सब टिक की हुई है। हमको डाउट है थोड़ा। ट्रेपीजियम के एरिया के फॉर्मूला में।
प्रकृति आएगा seven question,
Sir question five.
Question number five. चलिए देखते हैं। कभी भी मेंसुरेशन का अगर आप क्वेश्चन कीजिए ना बेटा, तो उस क्वेश्चन को हमेशा जरूर ड्रॉ कीजिए। बोलता है ट्रिपीजियम, अभी हमने ट्रिपीजियम का फिगर बनाया था, तो ये बोल रहा है कि ये है ट्रिपीजियम और इस ट्रिपीजियम का एरिया दिया हुआ है, मतलब एरिया दिया हुआ है कितना, 1080 सेंटीमीटर स्क्वायर, और length of its parallel side यानी कि ए जो है वो दिया हुआ है और बी भी दिया हुआ है। तो एक दिया हुआ है तुम्हारा बड़ा वाला साइड है 15.6 सेंटीमीटर और छोटा वाला साइड दिया हुआ है 34.4 सेंटीमीटर, और इसके बीच का हाइट नहीं पता है, तो हमें जो है बोल रहा है कि बीच का हाइट निकालना है।
तो अभी हमने एरिया ऑफ़ ट्रेपीजियम लिखा था तो क्यों ना हम ऊपर चले? एरिया ऑफ़ ट्रेपीजियम के साथ देखते हैं तो चलिए हम एरिया ऑफ़ ट्रेपीजियम की जगह पे हम वैल्यू लिखते हैं उसका, जो उसका एरिया का वैल्यू है मतलब 1080 सेंटीमीटर स्क्वायर। हम लिख सकते हैं ना बेटा, क्योंकि एरिया दिया हुआ था, बोलिए। उसके बाद हाफ़ इंटू दोनों पैरेलल साइड के बीच का लेंथ नहीं दिया है तो एच लिख के छोड़ दिए बेटा हम। और इन दोनों साइड को ऐड करना है, जो पैरेलल साइड था उन दोनों को क्या करना है हमें? ऐड करना है। तो आप देखिए कि इन दोनों साइड को अगर हम ऐड कर दें तो क्या आएगा? कोई बच्चा मुझे बताएगा इन दोनों को ऐड करने पे 90 आने वाला है? कितना आएगा? 90 तो हम यहाँ लिख सकते हैं बेटा 90 ऐड करने पे हमने लिखा, क्योंकि एक था हमारा 55.6 और एक था 34.4 तो हमने इसको ऐड किया तो यहाँ आ गया 90 सीएम। यहाँ तक दिक्कत है किसी को? कोई पूछेगा मुझसे?
नो सर.
सुयस समझ में आया यहाँ तक बेटा?
यस सर.
अब देखिए इस टू से अगर हम 90 को कट करें 90 को हाफ़ करें तो कितना आएगा?
Forty five.
Very good Suyash very good. अच्छा 45 टाइम्स एच यानी हम लिख सकते हैं 45 एच और ये बराबर है 1080 के। तो अब बताओ केवल अगर एच को अकेला रखना हो तो 45 को हमें भेजना होगा दूसरे जगह, और ये 45 यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन के साइन के साथ है। तो जब ये दूसरे साइड जाएगा तो ये डिवाइड करेगा किसको? 1080 को। तो आप बताओ 1080 को हम 45 से डिवाइड करेंगे।
Twenty four.
इतना फास्ट कैसे कर सकते हो? इतना फास्ट?
सर हम बना लिए।
क्या बात है, वेरी गुड। तो h हो जाएगा हमारा 24 सेंटीमीटर। अगर मैं बात मान लूँ सुयस की तो h हो गया 24 सेंटीमीटर। Thank you Suyash आपके कैलकुलेशन के लिए। और जो जो बच्चे पूछे थे जरा इसको उतार लीजिए बेटा, क्योंकि उतारिएगा नहीं तो बनेगा नहीं। उतारिए इसको फटाफट। तो इससे हमको एरिया ऑफ़ ट्रेपीजियम याद हो जाना चाहिए। अगर फिर मैं पूछूँ ये फॉर्मूला और आपने याद नहीं किया है तो गड़बड़ होगा। ओम अगर कोई क्वेश्चन आता है वैष्णवी का तो बताना ओम।
किसी का भी आया तो बताएँ।
हम्म हम्म हम्म। चलिए आगे बढ़ेंगे हम। पांचवा नंबर था ये, लिख लीजिए बेटा, जल्दी लिखिए फिर आगे बढ़ेंगे।
नहीं सर एक मिनट रुकिए एक बार लिखना है।
जैसे राइट एंगल ट्रायंगल होता है तो उसका एरिया हो सकता है half into B into B.
हाँ जी,
तो इसमें अगर ट्रेपीजियम का एरिया के फॉर्मूला को अगर किया जाए
बिल्कुल रेक्टेंगल बनाओ, दो ट्रिएंगल बना के ऐड करो, आ जाएगा।
एक का तो बन जाएगा ये ए वाला और ये हाइट रहेगा।
हम्म हम्म हम्म
फिर ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा।
हम्म वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो इनके लास्ट में आएगा। इनके जब क्वेश्चन होगा तो उसके अंत में यही क्वेश्चन आने वाला है, क्योंकि उसको आई ट्रेपेजियम दिया रहेगा पर नॉन पैरेलल साइड दिया रहेगा, हाइट नहीं। आगे बढ़े बेटा।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
अब बोलिए पाँच नंबर के बाद कौन सा बनाओ?
Sir twelve.
Sir seven वाला।
सेवन वाले क्वेश्चन को ध्यान से देखो, एरिया दिया हुआ है, हाइट दिया हुआ है बेटा, और एक पैरेलल साइड दिया हुआ है जो दूसरे से चार ज्यादा है या चार कम है, दोनों बात बराबर होता है। तो यहाँ पे क्या करोगे आप, इसको सॉल्व करोगे, ये है एरिया और half into height into A plus B. जब आप लोगे तो देखिए यहाँ ए बराबर आप मान लिए एक्स, तो बी बराबर हो जाएगा एक्स प्लस फोर, यानी ए जो है वो चार सेंटीमीटर कम है। तो अब यहाँ क्या होगा, हाफ इंटू हाइट के जगह तो हमने एट ले लिया और ए के जगह एक्स और बी के जगह एक्स प्लस फोर। बस इसको कैलकुलेट अगर आपने कर लिया तो आपसे क्वेश्चन बन जाएगा। समझ में आया? ये क्वेश्चन आपसे बनेगा। तो ये आपको बनाना है, ये था क्वेश्चन नंबर सेवन का पार्ट। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जैसा कि मुझसे सुयश ने पूछा। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं समझना कि इसके बीच वाले क्वेश्चन अगर कल के दिन आप पूछोगे तो मैं नहीं बताऊँगा, क्योंकि मैं तो तैयार बैठा हूँ बेटा आपके लिए। समझ गए? आप मुझसे कभी भी पूछोगे, इवन की on the day of examination also I will explain, मेरा काम ही यही है। और उस दिन भी पूछते वक्त हमें झिझकना नहीं होगा। देखिए यहाँ पे द पेरीमीटर ऑफ ट्रेपीजियम, ये तो वैष्णवी का क्वेश्चन है, मुझसे वैष्णवी बताएँगी। वैष्णवी आप बताइएगा बेटा, सुनिए बीच में, पेरीमीटर का मतलब क्या होता है बेटा? मुझे अब पेरीमीटर का मतलब समझाने है इनको, प्रकृति को बताइए, प्रकृति बताइए बेटा, पेरीमीटर मतलब। अनम्यूट करके बोलना होगा, ऐसे बोलोगी तो, तो पता ही नहीं चलेगा।
क्या है क्वेश्चन?
नहीं, बस मीनिंग बताना है बेटा, पेरीमीटर का मतलब बताना है, प्लीज बोलिए।
Sir, a length of a length of boundary with a closed figure is called perimeter.
Vaishnavi आपको टेन पॉइंट मिलता है, मुझे पूरा उम्मीद था आपको नहीं पता, सारे बच्चे चुप थे, सुयस को मैंने मौका ही नहीं दिया, लेकिन सांभवी और प्रकृति के पास चांस था। तो यहाँ पे जो है वो बाउंड्री का लेंथ दिया हुआ है 104 मीटर। बेटा देखो ये ट्रेपीजियम है और इसके चार बाउंड्री हो गए, चार साइड होने की बजाय होने, और दो नॉन पैरेलल साइड जो है ना वो 18 और 22 का है, मतलब एक नॉन पैरेलल साइड ये है 18 का और ये है नॉन पैरेलल साइड 22 मीटर का है।
फिर दो साइड जो नॉन पैरेलल है दे ही दिया है। सम ऑफ पैरेलल साइड मिल ही गया।
और इसका जो एल्टीट्यूड है
हाइट।
वो 16 का है, मतलब यहाँ से यहाँ जो ये हाइट है वो कितने का है बेटा, 16 मीटर का है, समझ गए।
Sixteen.
और यहाँ बोल रहा है एरिया ऑफ ट्रेपीजियम निकालना है, तो आप मुझे ये बताओ कि पेरीमीटर में क्या होता है, ये अगर ए है, ये अगर बी है, तो पेरीमीटर का मतलब क्या हुआ, चारों साइड को जरा जोड़ के बताओ क्या होगा बेटा, 18 plus A plus 22 plus B, यही होगा ना सुयश, बोलो।
Yes sir.
तो अब मुझे बताओ कि पेरीमीटर तो दिया हुआ है 104, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ पेरीमीटर की जगह 104, बोलो।
Yes sir.
और 18 को 22 से जोड़ेंगे तो क्या होगा, 40 Plus A plus B, यही होगा।
Forty. A plus B.
तो अगर केवल ए प्लस बी हमें निकालना हो तो हम क्या करेंगे बेटा बताओ, ये हो जाएगा 104 माइनस forty, क्या होगा, ए प्लस बी बराबर हो जाएगा 64 मीटर।
Four by forty. Sixty four.
अच्छा ए प्लस बी क्या है, पैरेलल साइड का सम है ना,
Yes sir.
और एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है सांभवी मुझे एक बार बताइएगा बेटा, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है, देख के बता सकती हो,
सर
सर हमने
बोलिए बेटा।
सर सर बता रहे सर बता रहे one by two into sum of parallel sum of parallel side into distance between them.
into A plus B into height.
बिल्कुल सही। तो यहाँ पे आप देखो कि आपके पास हाफ हो गया, हाइट डिस्टेंस बिटवीन देम आपका दिया हुआ था 16, और ए प्लस बी आपने निकाल लिया है कितना है 64। तो क्या अब ये निकल जाएगा, इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये मौका मैं दे रहा हूं प्रकृति को। प्रकृति बताओ पहले किसको किससे कट करोगी, 2 से किसको काटोगी, 16 को कितनी बार में कटेगा?
Sir sixteen two eight J sixteen.
हाँ 2 से काटना होगा बेटा, 2 का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे कि 16 आएगा।
टू एट जे सिक्सटीन.
ओ करेक्ट। और 64 को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा,
Five one six.
Five one गलत तुम बोले।
बोलो बोलो, 5 1,
टू.
क्या बात है, कौन बोला five one two? Very good, इतना फास्ट, वेरी गुड कैलकुलेशन। कौन बोला फाइव वन टू?
सर वो देख के बोल।
<laughs> कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, बट फाइव वन टू।
एट का क्यूब है।
अब ये एक बात बताओ, मैंने फाइव वन टू क्यों लिखा मालूम है? क्योंकि मैं class 8 के बच्चों को बोलता हूँ क्यूब याद करने को। 8 का क्यूब होता है फाइव वन टू। अगर बच्चा क्यूब याद करता तो उसको ये पता चल जाता कि एट्टी सिक्सटी फोर जो है वो 8 का स्क्वायर है, और 8 के स्क्वायर को 8 से गुना करेगा तो क्या आएगा? फाइव वन टू। और अगर मैं याद नहीं किए होता तो मैं भी इसको कैलकुलेट करता। तो आपको पता चला कि जब आप क्यूब को याद करते हो, समझ गए ना, तो आपका काम थोड़ा आसान हो जाता है, ठीक है ना। एक मिनट, एक मिनट, कुछ बच्चों को थोड़ा देर के लिए रोकता हूँ, बच्चे आना शुरू हो रहे हैं तो मैं इनको बोल दूँ। हम्म, तो यहाँ देखिए एरिया ऑफ ट्रेपेजियम क्या हो गया, five one two metre. Clear है बेटा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं?
यस
नो सर।
तो वर्कशीट वन जरूर बनाइएगा। अब मैं बात करता हूँ क्वाड्रिलेटरल के बारे में, सेकंड वर्कशीट के बारे में, लेकिन मैं आपको एक्सरसाइज नहीं दिखा रहा हूँ, मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ।
सर
ये हाँ बोलो बेटा।
सर इलेवन नंबर बता दीजिए।
इलेवन नंबर बोल रहा है कि the length of parallel side of trapezium are in this ratio, मतलब एक को लेना है फोर एक्स और एक को लेना है सेवन एक्स, और दोनों को ऐड करोगी तो आएगा इलेवन एक्स। और हाइट दिया हुआ है और एरिया भी दिया हुआ है, तो क्या दिक्कत है? Half into height into sum of parallel side is equal to area है थ्री हंड्रेड एटी फाइव, बन जाएगा। बोलिए,
Yes sir.
तो आप लोग क्या थोड़ा सा भी अटेम्प्ट नहीं लेती हैं क्या?
Yes sir.
थोड़ा अटेम्प्ट भी लेना चाहिए बेटा, और गलती बने कोई दिक्कत नहीं है, पर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। टू से अगर कट करेंगे तो सेवन आएगा, और x को अकेले रखेंगे तो three eighty five divided by seven into eleven, eleven से इसको कट करेंगे तो आएगा थर्टी फाइव, और सेवन से इसको कट करेंगे आ जाएगा फाइव मीटर।
आंसर फाइव है।
तो सेवन अगर फाइव है तो अभी नहीं है, ये दोनों साइड अलग अलग है, एक फोर एक्स है एक सेवन एक्स है, मतलब एक पैरेलल साइड होगा फोर इंटू एक्स मतलब फोर फाइव जा ट्वेंटी मीटर, और दूसरा होगा सेवन एक्स मतलब सेवन फाइव जा thirty five metre.
ट्वेंटी। थर्टी फाइव मीटर।
Thirty five
Correct correct. लेकिन मैं आपको कुछ और बताने वाला हूँ, चलिए आते हैं हम।
ये एक क्वाड्रिलेटरल है। मुझे कोई बताएगा क्वाड्रिलेटरल का एरिया क्या होता है? कोई भी बच्चा।
Sir one by two into D into H one plus H two.
Sir one by two into D into H one plus H two.
बेटा ये स्पेशल केस है, मैं बताऊं क्वाड्रिलेटरल का एरिया का कोई फॉर्मूला ही नहीं होता। मैंने क्या बोला? क्वाड्रिलेटरल के एरिया का कोई फॉर्मूला नहीं होता।
Area of quadrilateral.
हाँ बेटा वेट करो, मैं बताऊंगा बताऊंगा। आपको पता है ना ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है?
Yes sir.
Half into base into corresponding height. तो मान लो अगर मैंने ये लाइन खींच दिया तो ये क्वाड्रिलेटरल तो दो ट्रायंगल में बट गया ना।
Corresponding triangle height.
और अगर अगर ये बीसी के ऊपर हमने अगर ये हाइट बना दिया तो बताओ एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी क्या होगा?
Yes sir.
हाफ इंटू एसी को हम डायगोनल डी बता रहे हैं और इसको हम हाइट वन बता रहे हैं, तो half into D into H one हो जाएगा इस ट्रायंगल का एरिया। और अगर यहाँ से एक और हाइट यहाँ पे गया हो, इसको एच टू हमने बोला, तो दूसरा वाला ट्रायंगल का एरिया क्या होगा?
Half into D into
Half into D into H two.
तो दोनों प्लस कर देंगे।
और अगर दोनों ट्रायंगल का एरिया हमने ऐड कर दिया तो क्या हो जाएगा? Area of
Quadrilateral
quadrilateral ABCD हो जाएगा।
Yes sir.
Yes sir.
तो एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल होता है एरिया ऑफ दो ट्रायंगल, एक एबीसी और एक ट्रायंगल हमने लिया एडीसी। तो इसलिए अगर कोई ऐसे पूछ ले आपसे कि एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप बोलोगे क्वाड्रिलेटरल का कोई फॉर्मूला नहीं होता, लेकिन अगर दो अलग-अलग ट्रायंगल में बांट दिया जाए और अगर एक ही डायगोनल हो दोनों हाइट, तब हम बोल सकते हैं कि दोनों में से हम हाफ इंटू डी कॉमन ले लेंगे और H one plus H two हो जाएगा हमारा
ये कितना होगा
फॉर्मूला। तो बच्चों आप इसको याद करना, area of quadrilateral when one diagonal and the two height from the opposite vertices, opposite vertices, यहाँ पे ये बी और सी जो है वो बी और डी ऑपोजिट वर्टिसेस है।
ऐसे one two six eight five eight five
आप लोग को बहुत प्यार से बताता हूँ बेटा, आप लोग को एक एक चीज पूछना है, एक एक चीज करना है, और आपको कभी भी कोई भी चीज पूछते वक्त कोई झिझक नहीं होनी चाहिए।
five plus five करो तो।
अगर कोई भी बच्चे को पूछने वक्त झिझक हो रही है, मतलब मान के चलो कि आप लोग गलत हो, एकदम खुल के पूछो। और जो भी बच्चा पढ़ते वक्त अगर ये सोचता है कि वो बस टाइम पास करके निकल जाए, ये हो जाए आज का काम, तो बेटा ये हमारे साथ अपने साथ किया गया धोखा है। तो आप इसको याद करेंगे। अगर कल के दिन में नेक्स्ट क्लास में, कल नहीं तो नेक्स्ट क्लास में अगर आपको ये फॉर्मूला याद नहीं हुआ, मुझे पांच पांच बार ये फॉर्मूला लिख करके आप होमवर्क करके फोटो करके भेज दीजिएगा पीडीएफ बना के, और ये याद होना चाहिए। और मैं कभी भी किसी को भी एकाएक टेलीफोनिक कॉल करके फॉर्मूला पूछ लूंगा, समझ गया ना, कभी भी, तो याद रखिएगा ये। चलिए वर्कशीट वन बना होना चाहिए कॉपी में अच्छे से और इसमें डाउट नहीं होना चाहिए। अब आते हैं हम वर्कशीट टू के बारे में, थोड़ा इसको देखते हैं हम। आ, इसको क्या हम
ऊपर साइड में कर
इधर से, रुक जाओ रुक जाओ, इस पीडीएफ को इधर खींच सकते हैं क्या?
जी हम
हाँ इधर खींच लिए, तो इसको हम आ, आ, गोल घुमा लेते हैं ना।
नीचे कीजिए, नीचे और नीचे भी है ऑप्शन, ऊपर साइड में एकदम क्लिक कीजिए।
रुक जा रुक जा रुक जा,
अब नीचे पिक्चर पे जाइए। क्या
इसको गोल क्यों नहीं घूम रहा है बेटा? अच्छा इसको कॉपी कर दे रहे हैं और उस कॉपी नहीं है, इसको कट करके और पेस्ट करेंगे तब हो जाएगा। अब हो जाएगा ये। नहीं अभी भी नहीं हो रहा है, सीधा हो जाता ना तो अच्छा होता।
सर हम प्रेजेंट कर दे।
नहीं मत प्रेजेंट करो, क्वेश्चन तो दिख ही रहा है, समझ गया है, लेकिन हम्म, हम्म, हम्म। चलो कोई बात नहीं, हम इस क्वेश्चन को देखते हैं बेटा, इसको थोड़ा बड़ा बना देते हैं तो हमारा ये क्वेश्चन ठीक हो जाएगा। चलिए इस फिगर को मैं थोड़ा सा इनलार्ज कर दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो डायगोनल है वो सेवन सेंटीमीटर का है और ये दोनों हाइट है फोर और थ्री का, तो इसका एरिया आराम से हो जाएगा हाफ इंटू डायगोनल की जगह सेवन और दोनों हाइट को अगर हम जोड़ देंगे तो फोर थ्री सेवन, ये हो जाएगा एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल। उसी तरह अगर मैं यहाँ देखूं तो देखो ये हो जाएगा एक ट्रायंगल ए सी और बी, तो ये ट्रायंगल का एरिया ऐड कर लेना और यहाँ पे ट्रेपीजियम का, जिसका ये दोनों पैरेलल साइड और ये हो गया उसके बीच का डिस्टेंस। ये क्वेश्चन में भी आप देखो बीच का डायगोनल है और दोनों अपोजिट वर्टिसेस से हाइट है। तो इस तरह से आप लोग इसको बनाओगे, इसके डाउट पूछोगे। यहां भी आप देखो दो ट्रेपीजियम है और एक रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल का हो जाएगा इलेवन इंटू फाइव यानी फिफ्टी फाइव, और ये ट्रेपीजियम में ये इलेवन है और ये फाइव है बेटा, तो ट्रेपीजियम का एरिया क्या होगा, हाफ इंटू हाइट के जगह हो जाएगा ये फोर और पैरेलल साइड को जोड़ना है पाँच को ग्यारह से, तो क्या होगा? पाँच प्लस ग्यारह, कोई बताएगा?
Sixteen.
Very good.
Sixteen.
लेकिन ये बताओ ये कितना ट्रिपीजियम है, एक ऊपर है एक नीचे है, तो इसको हम दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ क्या होगा, सोलह गुने चार, सिक्सटीन फोर जा sixty four into two into one by two, मतलब सिक्सटी फोर हो गया स्क्वायर मीटर इन दोनों ट्रिपीजियम का एरिया, और फिफ्टी फाइव हो गया अंदर के रेक्टेंगल का, यानी कि हमारा हो गया वन हंड्रेड नाइनटीन स्क्वायर मीटर। तो इसको थोड़ा बड़ा करके लिखना है पर बना लेना है।
लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में दिक्कत हो गया।
और सारे क्वेश्चन ऐसे ही हैं, अलग-अलग तरीके से बनाना है इस क्वेश्चन को। इसमें दो ट्रिपीजियम का एरिया निकाल के ऐड करना है, इसमें एक ट्रायंगल और रेक्टेंगल का, लेकिन आंसर क्या आएगा दोनों का, इक्वल।
Same.
तो ये चीज मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को होमवर्क दे दूँ मैं। वर्कशीट टू पूरा होना चाहिए, और जब वर्कशीट टू बनाएँगे तो बच्चों के पास क्षमता अलग-अलग होती है, तो कुछ बच्चे वर्कशीट थ्री को भी हाथ लगा सकते हैं, और वर्कशीट थ्री से भी उनको डाउट आएगा तो मैं बताऊँगा, लेकिन कम से कम वर्कशीट टू तक तो आराम से बन जाना चाहिए। और हाँ, फॉर्मूला याद नहीं होगा बेटा तो नो प्रॉब्लम, मैं छोड़ूँगा नहीं, मैं एकदम बिल्कुल याद रखो, गुस्से में आऊँगा, उठूँगा, आ जाऊँगा घर पे।
क्वेश्चन काटी ही डूबा
फॉर्मूला याद होना चाहिए। वर्कशीट टू में क्वेश्चन कम था।
वर्कशीट टू में लग रहा है क्वेश्चन दो क्वेश्चन काटे भी दिए है।
हम्म, और मैं सोच रहा हूँ इससे ज्यादा क्यों मैं टेंशन दूं तुमको, दो वर्कशीट बनना चाहिए। और एक मैंने कठिन वाला दे भेजा है, सुयस तुम जरा कोशिश करना बना के बेटा। मैंने अभी जो वर्कशीट,
सर उसका दो स्टार्टिंग का दो क्वेश्चन बन गया।
वाह वेरी गुड रियली, देखो मैं जरा क्वेश्चन को, एक मिनट एक मिनट, ये बच्चा कमाल कर दिया, देख लूँ मैं जरा, अगर बनाया है तो अच्छा किया है।
Yes sir.
देखूँ व्हाट्सएप वाले क्वेश्चन को जरा, इनको मैंने जो भेजा है, आ, ये देखता हूँ मैं, लास्ट में जो भेजा हूँ वो, हाँ ये जो भेजा हूँ वो क्वेश्चन देखता हूँ।
इजी है। फॉर्मूला से रिलेटेड है पूरा।
अच्छा तब इसलिए बन गया।
देखे ना देख लीजिए इधर ही।
हम्म, कोई बात नहीं, ऐसे भी डालना ही है ना। Class eight hot questions, hot questions of,
लेकिन पूरा फोर्टी फाइव क्वेश्चन बनाया हुआ इतना नहीं है।
कोई बात नहीं है, लेकिन अटेम्प्ट करने के लिए मुझे देना है ना, बच्चे घर पे बैठ के कम से कम करें ना, तो वर्कशीट मिल जाएगा आपको। ठीक है बेटा, अच्छी बात है, आप बना रहे हो, दिस इज गुड, ये अच्छा चीज़ है कि आप लोग बनाओ। अच्छा ये कोई बच्चा कैमरा बंद कर दिया है क्या? क्या बात है, वो लोग खाने पीने लगी हैं क्या, प्रकृति एंड वैष्णवी?
कोई नोटिस है आपके स्कूल में?
वो छोड़ो ना, नोटिस तो आते रहता है। बोलिए बेटा।
ओ सर कहीं खाने पीने
हाँ प्रकृति और वैष्णवी आप लोग क्या कर रही थी बेटा? वैष्णवी तो बना रही है, कोई डाउट आ रहा है क्या? आप लोग कुछ खाने पीने लगी? देखो मैं जो हूँ सामने से
नहीं नहीं आ, आप जो क्वेश्चन भेजे तो उसको बना रहे हैं।
पढ़ाते वक्त कोई चाय भी नहीं पी सकता है, याद रखना, समझ गई?
कौन
अगर कोई चाय वाय भी पिया ना तो समझ लेना मैं छोड़ूँगा नहीं, एकदम नहीं, बिल्कुल नहीं। I won't allow. मैं तो नहीं दिख रहा हूँ ना तुम लोगों को। चलो, ओह ओ my God, मैं ध्यान नहीं दिया था।
दिख रहे हैं आप आप चाय पी रहे हैं।
अच्छा आपसे ध्यान रखूँगा। चलो बेटा, मजाक कर रहा था मैं, लेकिन आप लोग को क्वेश्चन बनाना है और मैथ्स का जो मैंने दिया है ये पूरा देखो बेटा, बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है, लेकिन जितना पढ़ना है उसको पूरा पढ़ना है, इस बात को ध्यान रख के पढ़ना है, ठीक है ना? तो आपको वर्कशीट वन और वर्कशीट टू पूरा आना चाहिए, नहीं आएगा फिर से पूछिए। नेक्स्ट क्लास इंग्लिश ग्रामर का लूंगा और कल मैं आपको एक क्वाड्रिलेटरल का लिंक भेज देता हूँ, वीडियो जो स्टार्ट होगा वो क्वाड्रिलेटरल, जिसमें अलग-अलग तरह का फिगर होगा और क्वाड्रिलेटरल के ढेर सारे फॉर्मूला मैं डालूंगा, नंबर ऑफ डायगोनल डालूंगा, एक्सटीरियर एंटीरियर एंगल्स के कुछ फॉर्मूलाज मैं डालूंगा, तो वो एकदम बेसिक से आपका क्वाड्रिलेटरल स्टार्ट होगा, तो वो जरूर पढ़िएगा। वैष्णवी को इजाजत है, वैष्णवी अपना बना के क्वेश्चन जितना हो सकता है दिखाएंगी, ठीक है ना? और प्रकृति और शांभवी आप दोनों भी बेटा पूरा का पूरा इसको बनाइए, और इंग्लिश और साइंस दोनों करूं, करेंगे हम लोग नेक्स्ट। तो साइंस का जो टॉपिक पढ़ना होगा प्रकृति उसका पीडीएफ बना के आप भेज दीजिएगा, और इंग, और इंग्लिश जो है ना वो मैं कराऊंगा आपको, वो ट्रांसलेशन का आगे का पार्ट कराऊंगा, ठीक है?
ओके सर।
फिर हम कुछ दिखा रहे देख लीजिए।
हाँ दिखाइए, आ, क्या दिखा रही हैं आप बेटा, क्या है ये?
सर कल मेरा बर्थडे है। ठीक है बुलाओ हम लोग को भी।
हाँ बुलाओ बुलाओ, हम सब लोग रेडी हैं, बर्थडे है तो अच्छी बात।
हाँ बुलाओ हम भी आएंगे।
हम्म, मतलब ये क्या हुआ?
वो भी कॉपी पे लिख के बताएंगे।
हम्म, अरे ये तो अनाउंस करने वाला चीज था जोर शोर से।
वो भी पोस्टर बना रहे थे।
हम्म, चलिए कोई बात नहीं बेटा, you all may move, एक एक आर्यन को छोड़ के बाकी बच्चे लोग अभी आने वाले हैं।
Sir,
हाँ बेटा बोलो बेटा, चार्ज वाला लगाओ।
sir हम भी कुछ दिखा रहे हैं।
हाँ कौन दिखा रहा है, दिखाओ दिखाओ दिखाओ।
सर।
ओ हो हो, वेरी गुड। देखो जरा मैं इसका, अरे वाह भाई, इसको तो डेयरी मिल्क मिलने वाला है, ये तो पूरा का पूरा काम किया इंग्लिश का पूरा। Very good, very good, very good. अच्छा एक काम आप लोग को मैं होमवर्क देता हूँ, इंग्लिश का एक काम देख के मुझे बहुत अच्छा लगा, वेरी गुड। तो आपको मैं होमवर्क देता हूँ, आप लोग जो है ना वर्ब के तीनों फॉर्म को, वर्ब का तीनों फॉर्म जानती हैं आप, गो वेंट गॉन जानती हैं, तो आप 50 वर्ड्स लिखिएगा वर्ब के तीनों फॉर्म का, ठीक है, ये आपका होमवर्क है। तो चलिए थैंक यू, आपको एक डेयरी मिल्क मिलेगा, 100 point for Vaishnavi, Vaishnavi 100 point. चलिए बाय बेटा, गुड डे। अब बाकी बच्चे आएँगे।
सर मैंने भी लिखा है।
तुमने भी लिखा है, क्या बात है, good girl, good girl.
Sir हम भी लिखे हैं।
आ जाएँगे।
अरे अरे दिखाओ जल्दी। अच्छा मुझे फोटो भी भेज सकते हो आप लोग, ये तो कमाल।
नहीं नहीं दिखा रहे हैं।
दिखाओ दिखाओ दिखाओ, वेरी गुड। ये बच्चे तो
अरे नहीं शो कर रहा।
क्या बात।
बैक कैमरा कैसे होता है?
सांभवी पेन मत चबाओ, सिर्फ देखो कि बच्चे काम कर रहे हैं और तुम हो कि कैमरा ऑन हो।
सर देखिए।
सुपर्ब, सुपर, इसको ही मिलेगा 100 पॉइंट। सुयस तुम्हारा भी है, तुमको भी मिलेगा 100 पॉइंट्स। अगर आप लोग कर रहे हो तो ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। गॉड ब्लेस बेटा, ऐसे ही मेहनत करते रहो आप लोग, अच्छी बात है, वेरी गुड। और वर्ब का 50 लिखना है, 3 तीनों फॉर्म।
सब वर्ब का तीन फॉर्म में जैसे ट्रैवल ट्रैवल ट्रैवल।
हाँ correct correct, go went gone, arise arose arisen, है ना, forget forgot forgotten, इस तरह से तीनों।
Cut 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 cut.
और उसको याद भी करना है, पर पहले लिख लो 50। थैंक यू। और वीकली जो हमारा काम है ना वो 50 वर्ड का ही है, तो ये कर लेना है एक वीक में। चलिए बाय बेटा।
Bye sir, thank you sir.
Hmm bye bye, good day. Suyash भेज दो अलमानिया को। इसका कैमरा उल्टा क्यों हो गया सुयस का, कि सुयस उल्टा हो गया?
तो ये टेढ़ा हो गया, टेढ़ा हो गया, वेबकैम टेढ़ा कर लिया,
ओ अच्छा, मैं सोचा सुयस ऐसे हो जाता है।
हट गया।
<laughs>
Good evening sir.
Very good evening, very good evening, very good evening Meenal, very good evening everybody, very good evening.
Good evening sir.
तो आज सबसे पहले हमें मैथ्स में एक चैप्टर उठाना है, आपका इजाजत चाहिए, या तो स्टेटिस्टिक्स और या तो मेंसुरेशन, ये दोनों में से एक चैप्टर आज हमें शुरू करना है। तो मैं आप लोग से चाहता हूँ कि आप लोग कौन सा चैप्टर शुरू करना चाहते हो। Vedika good evening, Ananya good evening, Kinsuk good evening, ये Rajeev kumar singh गुड इवनिंग और मीनल गुड इवनिंग।
Sir.
Rajeev kumar singh.
सर कौन कौन चैप्टर?
दो चैप्टर है आपके हाथ में, आपको जो बोलना है वो शुरू कर देंगे। मीनल, कौन सा चैप्टर हम लोग चाहते हैं शुरू करें? एक तो स्टेटिस्टिक्स को एकदम बिगिन कर सकते हैं एक एक करके, या मेंसुरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। बोलो कौन सा करें?
सर हमको हाइट एंड डिस्टेंसेस में क्वेश्चंस पूछना था।
एकदम मैं तो तैयार हूं आपके क्वेश्चन के लिए, जरूर आप क्वेश्चन पूछो, बोलो।
व्हाट्सएप पे भेज दे रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन ये क्वेश्चन का सेशन हम ज़्यादा देर नहीं खींचेंगे। पहले हम चाहेंगे कि एक चैप्टर अच्छा खासा हो जाए, फिर टाइम मिलेगा तो हम लोग वो क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि हमें जो है थोड़ा सा काम को भी आगे बढ़ाना है। क्योंकि जैसा मैंने बोला है कि हाइट एंड डिस्टेंस में हमें बहुत बहुत ज़्यादा नहीं करना है, टाइम नहीं देना है। युवराज तो आ गया है। Srijan good evening.
Good evening sir.
Very good evening, very good evening. बच्चों एक बार मैं चाहता हूं आप लोग आ, हम्म, क्लास टेन, चलिए।